तो आज के वीडियो यहाँ पे कुछ खास होने वाला है वैसे कैंडिडेट के लिए जो यहाँ पे 2020 में एग्जाम दिए थे बिहार paramedical का, चाहे आपका रैंक कुछ भी हो। यहाँ हम लोग डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर्स के कटऑफ के बारे में। काफ़ी स्टूडेंट का ही कमेंट है कि क्या मेरा यहाँ पे सिलेक्शन होगा, मेरा मार्क्स इतना है, मेरा यहाँ पे रैंक इतना है। तो हम लोग उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि कितने रैंक होल्डर्स को यहाँ पे कौन-कौन से यहाँ पे कोर्सेज अवेलेबल हो जाएंगे और कौन से कॉलेजेज आपको मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि आपको मिल जाए। तो जैसे ही आप लोग प्रीवियस डाटा देखेंगे आप सभी का यहाँ पे कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। यहाँ पे हम लोग 2019 का फर्स्ट राउंड के अकॉर्डिंग जो यहाँ पे कटअप गए थे उसको हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। बिल्कुल ऑफिशियल कटअप है। आप सभी को जो भी कैंडिडेट से बिलोंग करते हैं, सॉरी जो भी आप लोग कैटेगरी से यहाँ पे बिलोंग करते हैं, आप सभी को युवा रैंक ज़रूर मिला होगा, यानी कि अनरिजर्व रैंक आप सभी के पास युवा रैंक होंगे। तो इस उसी के अकॉर्डिंग आप लोग यहाँ पे मिलाएंगे आपका कौन-कौन से कोर्सेज आपको मिलने की यहाँ पे मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है। मेनली हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे एएनएम के बारे में, जीएनएम, इसके अलावे जो कोर्सेज है ऑप्थाल्मिक, इसके अलावे लैब टेक, इसके अलावे ओटी, एक्सरे टेक्नीशियन, उसके अलावे एक और यहाँ पे कोर्सेज है फार्मेसी, डी फार्मा जिसे बोलते हैं डी फार्मा। तो ये सारे कोर्सेज यहाँ पे है, सबों को हम लोग यहाँ पे कटअप को डिस्कस करेंगे, एक एक को, सभी को कॉलेज बाय यहाँ पे जितने भी कोर्स है कोर्स बाय सभी को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करके जुड़े रहे आगे के पल पल अपडेट के लिए। यहाँ पे मेनली हम लोग यहाँ पे चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि कौन-कौन से कोर्सेज और यहाँ पे ओपनिंग और क्लोजिंग रैंक क्या है, ज़रा इसके बारे में आप लोग थोड़ा सा जान लें। तो यहाँ पे ओपनिंग रैंक यहाँ से यानी कि जो युवा रैंक आप सभी के पास होगा, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आप सभी के पास एक युवा रैंक होगा। तो उससे आप यहाँ पे मिला सकते हैं कि इतने रैंक्स यहाँ पे स्टार्ट हुए थे मिलना और जो कि लास्टली यहाँ पे एडमिशन हुआ था इतने रैंक होल्डर्स को। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मैं यहाँ पे एक यूआर को यानी कि अनरिजर्व को यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि एक सौ चौंसठ से यहाँ से स्टार्ट हुआ था युवा रैंक का, और यहाँ पे लास्टली युवा रैंक का कहाँ हुआ था तो तीन हज़ार अंठावन रैंक होल्डर्स को यहाँ पे लास्टली एएनएम कोर्स मिले थे युवा रैंक से, कहाँ पे, बिहार शरीफ में। तो इस तरह से सभी स्टूडेंट अपना अपना यहाँ पे यूआर क्लोजिंग रैंक देख सकते हैं और अपना यहाँ पे उम्मीद लगा सकते हैं कि आपको कितना मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि आपको कौन-कौन से यहाँ पे कोर्सेज मिल सकती है। तो आइए हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं, एक एक करके सभी को हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ पे मेनली यहाँ पे बिहार शरीफ और यहाँ पे मुंगेर, बाढ़ और बेगूसराय, इस सभी में जो है कि एएनएम के बारे में दिया गया है। तो आप लोग वीडियो को पॉज करके अपने अपने कैटेगरी को चेक कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे यूआर को बताया, उसके बाद आप लोग एसटी का यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ती, तीन हज़ार सात सौ निन्यानवे लास्ट यहाँ पे लिया गया था। बात कर ले यहाँ पे बीसी की, तो बीसी में यहाँ पे तीन तैंतीस सौ अट्ठाईस lastly you R B C category को लिया गया था, जिनका you are rank कितना है। तो इस तरह से अपना अपना जो है कि यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसके बाद जो हम लोग आगे डिस्कस करते हैं नेक्स्ट कोर्सेज के बारे में। अब यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं कि बेगूसराय के बाद यहाँ पे है बेतिया, बेतिया के बाद कैमूर, भागलपुर, औरंगाबाद, इसके बाद नीचे है गया। तो आप सभी लोग अपने अपने कैटेगरी या यूआर रैंक तो आप लोग देख सकते हैं। यूआर में आप सभी लोग फाइट कर सकते हैं, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो। हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं एक और यहाँ पे कॉलेजेज को हम लोग यहाँ पे आपको बता देते हैं, उसके बाद आप लोग अपना अपना चेक करते रहिए। मैं यहाँ पे बेतिया की बात कर लूँ तो बेतिया में यहाँ पे देख पा रहे हैं यूआर में क्लोजिंग रैंक किया गया था चार हज़ार एक सौ तैंतालीस। तो यदि आपका इतना रैंक है यूआर से तो आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते थे। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं एसटी की, तो एसटी में यहाँ पे छः हज़ार छियानवे तक यहाँ पे लिया गया था। एससी की बात कर ले तो नौ हज़ार छः सौ बारह यहाँ पे लास्टली रैंक को लिया गया था। बीसी का रैंक देखें तो युवा रैंक यहाँ पे है पाँच हज़ार आठ सौ छियासी। ईबीसी की बात कर ले तो पाँच हज़ार चार सौ अड़सठ। आरसीजी की बात कर ले जो गर्ल्स के लिए होती है पाँच हज़ार पाँच सौ पैंतीस। तो ये सारे जो है कि रैंक यहाँ पे दिए गए हैं, अपने अपने कैटेगरी को, अपने अपने कॉलेज को यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट कॉलेजेज की तरफ। आप लोग फिर से यहाँ पे देख सकते हैं कि एएनएम यहाँ पे गया का है, फिर से नीचे गोपालगंज, इस्लामपुर और नीचे आपका यहाँ पे दरभंगा। तो यहाँ पे मेनली आप सभी को फिर से एक बार बता दूँ कि आप लोग क्लोजिंग रैंक देखना है कितने पे क्लोज हुआ और अपने युवा रैंक से यहाँ पे मिला सकते हैं, अपने अपने कैटेगरी का नहीं, अपने अपने युवा रैंक से यहाँ पे मिलाएंगे कि इतने युवा रैंक वालों का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ था। अब जो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे कटिहार का, कटिहार का आप लोग है तो आप लोग अब देख सकते हैं कि कटिहार का कितना गया था। खगड़िया को आप लोग देख सकते हैं, एएनएम यहाँ पे किशनगंज है, एएनएम यहाँ पे एलएच भी पटना सिटी है और इसका जो है कि जितने भी कैंडिडेट इसमें यहाँ पे एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पे कटअप देख सकते हैं। यहाँ आपके सामने एएनएम स्कूल जो कि लखीसराय है, नीचे आपके उसी के नीचे आपको यहाँ पे लख जमुई है और उसके नीचे यहाँ पे मधुबनी का है, सीवान का है, मोतिहारी का है। यहाँ पे अपने अपने कैटेगरी का और यूआर रैंक आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि यूआर कैटेगरी के क्या यहाँ पे कटअप गए थे, अपने कैटेगरी का भी यहाँ पे आप लोग अपना रैंक चेक कर सकते हैं। अब आइए हम लोग नीचे देखते हैं कि कौन।
नीचे आपका आ जाता है पूर्णिया, पूर्णिया के बाद नवादा, सहरसा, समस्तीपुर, इन चारों का यहाँ पे आप लोग वीडियो को पॉज करके अपने अपने कैटेगरी का यहाँ पे चेक कर सकते हैं। फिर से मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप लोग युवा रैंक से चेक करिएगा। ये जो सारा यहाँ पे डाटा है युवा रैंक से दिया गया है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं कि युवा क्लोजिंग रैंक अपने अपने कैटेगरी का क्लोजिंग रैंक यहाँ पे नहीं देखिएगा। फिर से आपको मैं ये अपडेट दे रहा हूँ। अब जो देखते हैं नेक्स्ट कोर्सेज या कॉलेजेज। समस्तीपुर के बाद नीचे है आपका सारण, शिवहर, सीतामढ़ी, सुपौल, वैशाली। इन चारों का आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे वीडियो को रोक करके आप लोग चेक कर सकते हैं कि क्या कटअप गए थे पिछली बार, उसी के आसपास इस बार भी जाने की उम्मीद है आफ्टर फर्स्ट राउंड काउंसलिंग। अब आ गया आपके सामने A N M M C H Gaya, जो कि इसका फुल फॉर्म है Anugrah Narayan Magadh medical college and hospital, जो कि ये गया में है। यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पे कौन-कौन से कोर्सेज इसमें अवेलेबल है, सभी के बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। यहाँ पे तो आपको जीएनएम मिल जाएगा, लैब टेक्नीशियन आपको मिल जाएगा, ओटी असिस्टेंट और ऑप्थाल्मिक असिस्टेंट। नीचे और सारे पोस्टेज है जो कि हम लोग नीचे डिस्कस करेंगे कौन-कौन से कोर्स है। यहाँ पे जीएनएम का कटअप आप लोग चेक कर सकते हैं। काफ़ी छात्राएं के यहाँ पे डिमांड है कि जीएनएम का आ, बताइए कि कितना गया था कटअप। तो यहाँ पे युवा रैंक आप लोग अपना अपना युवा रैंक चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे युवा रैंक गया है, लास्टली यहाँ पे कटअप गया था जीएनएम का यूआर से, यानी कि जनरल कैटेगरी से 406, यानी कि आपका 406 यूआर रैंक है। तो आपको यहाँ पे A N M M C H Gaya में आपको कॉलेज मिला था पिछली बार फर्स्ट राउंड के अकॉर्डिंग यहाँ पे दिया गया है। अब यहाँ पे एससी वालों जो भी है एससी से जो बिलोंग करते हैं आप लोग चेक कर सकते हैं। आपका युवा रैंक यदि 2511 है तो आपको यहाँ पे कॉलेजेज मिले हैं। अब जो बीसी कैटेगरी के यहाँ पे छात्र हैं, सॉरी यहाँ पे छात्राएं हैं, क्योंकि यहाँ पे जो A N M sorry G N M जो कोर्सेज है जो कि छात्राओं के लिए है, तो यहाँ पे बीसी के जो छात्राएं हैं इनको युवा रैंक 440 पे यहाँ पे सिलेक्शन हुआ था, राइट। तो आपको युवा रैंक 440 होना चाहिए आपको A N M M C H Gaya के लिए। तो ये पिछला डाटा है। अब इस बार कितना जाता है तो आप लोग इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार भी इसी के आसपास ही थोड़ा बहुत इधर उधर होने की संभावना है। तो इस तरह से अपने अपने कैटेगरी का आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अब जो हम लोग यहाँ पे लैब टेक की बात करेंगे, और लैब टेक में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लड़कियाँ भी, लड़कियाँ आरसीजी जो कि लड़कियों के लिए है, लड़कियाँ का क्या कटअप गया था यहाँ पे चौदह ग्यारह, यानी कि एक हज़ार चार सौ ग्यारह यहाँ पे गया है और यहाँ पे यूआर का जो जनरल का गया है नौ सौ इक्यानवे। एससी की बात कर ले तो चार हज़ार सात सौ छत्तीस, एस सी के एस सी यहाँ पे बीसी की बात कर ले तो ग्यारह सौ चालीस। इस तरह से अपने अपने कैटेगरी के आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ओटी का क्या गया था जनरल का, तो आइए देखते हैं। ओटी का आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ओटी का जनरल गया था कट ऑफ बारह सौ तेरह एंड यहाँ पे बीसी का गया था बारह सौ बाईस। इस तरह से अपने अपने कैटेगरी का चेक कर ले। आरसीजी का गया था बारह सौ छियासठ। ऑप्थाल्मिक का क्या गया था, ऑप्थाल्मिक का चौदह सौ सैंतीस यहाँ पे यूआर का गया था और एससी का आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। नीचे और सारे यहाँ पे कोर्सेज है, देखेंगे उसको भी। अब जो यहाँ पे ऑप्थाल्मिक का नीचे है बीसी कैटेगरी का आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। एक्सरे का क्या गया था, तो एक्सरे का यूआर में गया था यहाँ पे तेरह सौ पचासी। इस तरह से आप लोग अपना अपना चेक कर सकते हैं। एएनएम मुजफ्फरपुर में क्या कटअप गया था, तो आप लोग यहाँ पे मुजफ्फरपुर यहाँ का यहाँ पे चेक कर सकते हैं। जनरल का क्या गया था, तो जनरल में यहाँ पे तीन चौंतीस सौ पचपन यहाँ पे मैक्सिमम का यहाँ पे कैंडिडेट को यहाँ पे लिया गया था। और इस तरह से जो है कि अपना अपना कैटेगरी को आप लोग चेक कर ले। हम लोग चलते हैं नेक्स्ट। अब हम लोग यहाँ पे आ गए हैं डीएमसीएच यानी कि Darbhanga medical college and hospital, जो कि लखीस लहेसराय यानी कि जो दरभंगा में अवस्थित है। यहाँ पे GNM courses, lab technician, OT assistant, ophthalmic assistant और एक्सरे टेक्नीशियन, इन सारे कोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल है। हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे सबसे पहले जीएनएम का क्या कटअप गया था। तो जीएनएम के सामने जनरल का यहाँ पे जो यूआर आपके सामने है, सॉरी यूआर के सामने आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं छः सौ पचासी गया था, राइट। और उसके नीचे एससी है, बीसी है, ईबीसी है, आरसीजी है। तो आरसीजी का क्या कटअप गया था सात सौ सत्तर। इसके अलावा यहाँ पे बीसी का देख सकते हैं सात सौ बयालीस। और इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे लैब टेक्नीशियन का। लैब टेक्नीशियन का क्या यहाँ पे कटअप गया था, तो यूआर का मैं यहाँ पे देख लेता हूँ यूआर का। तो यूआर का यहाँ पे गया था बारह सौ इकतीस, एससी की बात कर ले तो बत्तीस सौ तीस, आरसीजी का यहाँ पे कटअप गया था अठारह सौ अस्सी और ईबीसी का सोलह सौ आठ। इस तरह से आपको इंड वाला जो लास्ट यहाँ पे कटअप क्लोजिंग रैंक को देखना है, ओपन रैंक को नहीं देखना है। जो लास्ट में क्लोज हुआ था कितने पे क्लोज हुए थे उसको देखना है। और फिर से आपको बता रहा हूँ, आपको चेक करना है यूआर रैंक से, आपका बीसी कैटेगरी से है, एससी से है, तो आपको उस रैंक को नहीं देखे, यहाँ पे आप लोग यूआर रैंक से तुलना कर सकते हैं।
यहाँ पे ओटी की बात कर ले तो ओटी का यूआर गया था दो सौ उनचास। वही बात कर ले बीसी की तो पाँच सौ एक। इसके अलावा अपना अपना चेक कर सकते हैं यहाँ पे पाँच सौ सत्तावन ईबीसी का है। डीक्यू का क्या गया था तो सैंतीस हज़ार तक इनका गया था डीक्यू का। फिर यहाँ पे आ गया ऑप्थाल्मिक। ऑप्थाल्मिक में बात कर ले यूआर के तो ग्यारह सौ इक्यावन यहाँ पे गए हैं। बीसी की बात कर ले तो सत्रह सौ चौहत्तर, ईबीसी की इकतीस सौ दो, आरसीजी का सत्ताईस सौ अड़तीस। इस तरह से यहाँ पे कटअप। यहाँ पे मेन बात यहाँ पे है कि आरसीजी यहाँ पे कॉलम है, तो इसका मतलब आप लोग लड़कियाँ भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पे पोस्ट प्रीफरेंस में इसको डाल सकती हैं। यहाँ पे बात कर ले एक्सरे टेक्नीशियन की, तो यहाँ पे क्या है एक्सरे टेक्नीशियन का दो सौ चौवन यहाँ पे है एक्सरे टेक्नीशियन का, और यहाँ पे यूआर के मैं बात कर रहा हूँ। उसके अलावा अपने अपने कैटेगरी के आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। पहले क्या था कि पहले काउंसलिंग ऑफलाइन के माध्यम से कंडक्ट होती थी, जिसमें इन सभी कैटेगरी में ophthalmic, lab technician, OT, ophthalmic और एक्सरे, ये सभी में जो है कि महिलाएँ नहीं आती थी और सारे के सारे जीएनएम और एएनएम में वहाँ पे रहती थी। आ, क्या इसका रीज़न था फुल्ली यहाँ पे अपडेट नहीं, बट इसी तरह से होता था। बट यहाँ पे क्या है कि आप सभी को यहाँ पे कैटेगरी है आरसीजी, तो इसका मतलब आप सभी इसके लिए अप्लाई कर सकती है। आ, चलते हैं नेक्स्ट जो आपका कोर्सेज। यहाँ आपके सामने GMC Bettiah means government medical college Bettiah lab technician की यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको दिखाई दे रहा है। इसके बाद आपको यहाँ पे OT assistant ophthalmic x-ray technician, तो आप सभी जो भी स्टूडेंट इसमें इच्छुक है लेना चाहते हैं इसको कोर्सेज को, तो आप लोग यहाँ पे क्लोजिंग रैंक देख सकते हैं कि कौन-कौन से कैटेगरी में कितना क्लोजिंग रैंक गया है। फिलहाल यहाँ पे आप लोग फिर से मैं आपको बता दूँ यूआर क्लोजिंग रैंक है, अपना अपना यूआर रैंक से आप लोग यहाँ पे मिलाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट कोर्सेज। अब आपके सामने नीचे है जीएनएम स्कूल जो कि बांका जहानाबाद, उसके नीचे है जीएनएम स्कूल सहरसा, उसके नीचे है सासाराम और सबसे लास्ट में यहाँ पे है शेखपुरा। तो यहाँ पे आप जितने भी महिलाएं हैं आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि जनरल में क्या कटऑफ गए थे प्रीवियस ईयर्स। तो मैं एक कैटेगरी जैसे मैं यहाँ पे जहानाबाद को आपको बता दूँ, यूआर में आप लोग देखें जनरल वाले लास्टली यहाँ पे कितना गया था 838, यानी कि आपका यूआर रैंक 838 है, तो आपको मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि आपको यहाँ पे जीएनएम ब्रांचेज मिल जाए। बात कर ले एससी की, तो एससी में यहाँ पे 3541 गए थे।
ईबीसी में यहाँ पे सत्रह सौ तिहत्तर। इस तरह से यहाँ पे आप लोग क्लोजिंग रैंक देख सकते हैं। आरसीजी में ग्यारह सौ अट्ठासी। तो आप लोग आई होप आप सभी को समझ में आ रहा होगा। आप लोग अपने अपने क्लोजिंग रैंक को यहाँ पे चेक कर सकते हैं। वीडियो को रोक करके सभी यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पे जहानाबाद, सहरसा, सासाराम, शेखपुरा, बांका सभी का दिया गया है। आप लोग एक एक करके यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अब जो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे गवर्नमेंट फार्मेसी इंस्टीट्यूट जो कि अगम कुआँ गुलजार बाग पटना में है। यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या कटऑफ गए थे। यहाँ पे फार्मेसी में काफ़ी सारे डी फार्मा लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले जनरल की बात कर ले तो 230 रैंक वालों का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ था जनरल में। इसके अलावे सात सौ सैंतालीस देख पा रहे हैं कि एसटी में, और इसके नीचे कैटेगरी बाय एससी का, बीसी का, ईबीसी का और आरसीजी का सभी का यहाँ पे कैटेगरी बाय है। नीचे में आरसीजी का चार सौ उनहत्तर पे यहाँ पे सिलेक्शन हुआ था। यूआर क्लोजिंग रैंक है यहाँ पे। फिर से आपको यहाँ पे बता रहा हूँ यूआर क्लोजिंग रैंक है। आप सभी अपना अपना यूआर रैंक से यहाँ पे चेक करेंगे। आइए ये सभी ऊपर में जो कॉलेजेज है इन सभी के बारे में मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं करूँगा, हाँ, क्योंकि ये सारे जो है कि मैं यहाँ पे सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेजेस को मैं यहाँ पे कवर कर रहा हूँ। तो चलिए नेक्स्ट यहाँ पे कोर्सेज को देखते हैं। अब जो हमारे सामने जो यहाँ पे कोर्सेज है जीएनएम का, लैब टेक का, ओटी का, ऑप्थाल्मिक का, जो कि J L N M C H यानी कि Jawaharlal Nehru medical college and hospital Bhagalpur. तो यहाँ पे जो भी स्टूडेंट कोर्सेज यहाँ पे लेना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पे कटअप देख सकते हैं कि प्रीवियस कटअप क्या गए थे। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे जीएनएम का, तो जीएनएम में यहाँ पे यूआर का आप लोग देख सकते हैं लास्टली कटअप गए थे 548, काफ़ी अच्छे खासे यहाँ पे कटअप गए थे। एसटी की बात कर ले तो अठारह सौ पंचानवे, एससी की बात कर ले तो उन्नीस सौ छियासठ और बीसी की छः सौ छत्तीस, ईबीसी की आठ सौ चार और आरसीजी लड़कियाँ के लिए छः सौ पचहत्तर यहाँ पे कट ऑफ गए थे। उसके बाद जो लैब टेक्नीशियन का यहाँ पे जो कोर्सेज है इसमें क्या कट ऑफ गए थे जनरल का, तो यहाँ पे छः सौ सत्रह, एस टी का यहाँ पे है, एससी का है, बीसी का है। आप लोग अपना अपना चेक कर सकते हैं कैटेगरी बाय। चलते हैं नेक्स्ट कोर्सेज की ओर। नीचे में आपके इसी में कोर्सेज है आपको ओटी का, ऑप्थाल्मिक का और एक्सरे टेक्नीशियन का। आप सभी इस का क्लोजिंग रैंक यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि अपने अपने कैटेगरी का क्या क्लोजिंग रैंक इनका गया था।
अब जो सामने आपके जो कॉलेजेज है N M C H Patna, जो कि Nalanda medical college and hospital जो कि पटना में है, यहाँ पे G N M courses, lab technician, O T assistant, ophthalmic, कई सारे यहाँ भी कोर्सेज है। एक एक करके सभी का हम लोग यहाँ पे प्रीवियस कटअप डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे जीएनएम की बात करें तो जीएनएम में यूआर यानी कि अनरिजर्व का यहाँ पे जो कटअप गए थे 222, काफ़ी अच्छे खासे यहाँ पे 222 गए हैं, यानी कि यूआर यदि आपका रैंक यूआर से 222 है तो आपका यहाँ पे सिलेक्शन हुआ पिछले अकॉर्डिंग के अनुसार। तो इस बार भी यदि पीएमसीएच, एनएमसीएच, पीएमसीएच को आगे हम लोग कवर करेंगे, एनएमसीएच, तो ये जो सारे यहाँ पे आ, पटना के जो कॉलेजेज है यहाँ पे एडमिशन लेने के लिए आपको रैंक भी अच्छे खासे चाहिए। एसटी की बात कर ले तो एसटी में यहाँ पे दो हज़ार नौ सौ अट्ठासी यानी कि उनतीस सौ अट्ठासी यूआर रैंक जिनका था, यूआर रैंक क्या था दो सौ अट्ठासी, तो इनका यहाँ पे सिलेक्शन हो गया था। इस तरह से आपको यहाँ पे यूआर रैंक होना चाहिए सिलेक्शन के लिए। आप लोग यहाँ पे अपने अपने कैटेगरी को चेक कर लेंगे। बात कर लेते हैं लैब टेक्नीशियन की, तो लैब टेक्नीशियन का आप लोग यहाँ पे लोग चेक कर सकते हैं। यूआर का जो गया था यहाँ पे आठ सौ इकतालीस है, राइट, और S C, S T, B C, E B C, R C G यहाँ पे चेक कर सकते हैं अपने अपने कैटेगरी का। यूआर रैंक से आप लोग चेक करिएगा, फिर मैं आपको बता रहा हूँ। ओटी का भी इसी तरह आप लोग चेक कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट कोर्सेज की ओर। नेक्स्ट कोर्सेज यहाँ पे है A N M C, N M C H Patna में ही ऑप्थाल्मिक का, जो कि यूआर रैंक देख रहे हैं, जो क्लोजिंग रैंक यहाँ पे क्या है चौदह सौ बत्तीस। तो यूआर रैंक आपका कितना होना चाहिए इसमें एडमिशन के लिए, एक हज़ार चार सौ बत्तीस आपको होना चाहिए। एससी की बात कर ले तो यहाँ पे इकतीस सौ पैंतीस है। बीसी का आप लोग अपना अपना कैटेगरी का चेक कर सकते हैं। अब जो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे वो है college P H I means public health institute, जो कि पटना में है। यहाँ पे लैब टेक्नीशियन, यहाँ पे है सैनिटरी इंस्पेक्टर, तो इस तरह के जो पद है यहाँ पे पीएचआई पटना में है। यहाँ पे लैब टेक के जो बात कर ले यूआर में तो चौदह सौ बासठ जिनका रैंक था उनका यहाँ पे सिलेक्शन हुआ था। लास्टली क्लोजिंग रैंक वही है। और जो सैनिटरी इंस्पेक्टर है यहाँ पे बात कर ले यूआर की तो 1916 जिनका रैंक था उनका फर्स्ट राउंड में क्लोजिंग रैंक गया है। एसटी का S B C, E B C, R C G अपने अपने कैटेगरी का आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं।
अब जो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे पीएमसीएच पटना, यानी कि Patna medical college and hospital, आप सभी इनसे परिचित होंगे। यहाँ पे बात करेंगे जीएनएम का, तो जीएनएम में यहाँ पे जो कटऑफ गए थे काफ़ी हाई, यानी कि सत्तासी सिर्फ आपको रैंक होना चाहिए 87 यूआर में। यूआर में कितना रैंक होना चाहिए? 87, तो अब जाकर आपको यहाँ पे सिलेक्शन होगा जो प्रीवियस डाटा है। अब जो एसटी का है सत्ताईस सौ एक है, एससी का सात सौ उनचालीस, इस तरह से आप लोग अपना अपना कैटेगरी को यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अब जो यहाँ पे लैब टेक्नीशियन है, लैब टेक्नीशियन का यहाँ पे चार सौ बयालीस है यूआर से। यहाँ पे लड़कियों के लिए सात सौ सोलह गए थे लैब टेक्नीशियन में। एंड ओटी की बात कर ले तो ओटी में यहाँ पे दो सौ बीस यहाँ पे है, एससी का आप लोग चेक कर सकते हैं, एबीसी ईबीसी का, आरसीजी का पाँच सौ बहत्तर है। ऑप्थाल्मिक का आप लोग देख सकते हैं कि क्या कटअप गए थे यूआर में, तो नौ सौ अट्ठासी, S T, A B C, E B C, R C G आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। एक्सरे टेक्नीशियन का नीचे में है, आप लोग इसका भी चेक कर सकते हैं कि क्या कटअप गए थे। चलते हैं नेक्स्ट कॉलेज की ओर। अब जो नेक्स्ट कॉलेजेज आपके सामने है गवर्नमेंट कॉलेजेज, वो है आपका Patna dental college. Dental college में आपको ये कौन से यहाँ पे कोर्सेज है तो आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं। डेंटल हाइजिस्ट का यहाँ पे है, तो यहाँ पे यूआर का जो कट ऑफ गया था क्लोजिंग रैंक 1840 एंड एससी का छियालीस सौ छिहत्तर, बीसी का उन्नीस सौ इकसठ और यहाँ पे हाँ डेंटल एक यहाँ पे मैकेनिक्स है, राइट। तो मैकेनिक्स का यहाँ पे गया था 1908, एससी का आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ईबीसी का 2512 और बीसी का बाईस सौ सत्तावन। इन दोनों में आप लोग देख पा रहे होंगे कि आरसीजी इसमें नहीं है, आरसीजी इसमें कोई यहाँ पे सीट नहीं है, तो शायद ये जो है कि कोर्सेज लड़कियों के लिए यहाँ पे नहीं उपलब्ध है। चूँकि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो डेंटल कॉलेजेज है पटना डेंटल कॉलेज, इसमें आरसीजी यहाँ पे उपलब्ध नहीं है, तो इसको आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। चलते हैं अब नेक्स्ट कॉलेज की ओर, कौन से कॉलेजेज हैं। अब जो आपके सामने जो कॉलेजेज है वो है S K M C H Muzaffarpur, means Shri Krishna medical college and hospital Muzaffarpur. यहाँ पे G N M, lab technician, O T, ophthalmic, x-ray, इन सारे कोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल है। यहाँ पे जीएनएम का बात कर लेते हैं, यहाँ पे जीएनएम में कटअप जो गए थे जनरल में यहाँ पे सात सौ पचासी, you are rank आपका होना चाहिए सात सौ पचासी। एस टी का आप लोग अपना अपना कैटेगरी को यहाँ पे चेक कर सकते हैं। लैब टेक्नीशियन का भी अपना अपना कैटेगरी को चेक करते रहें, ओटी का भी, ऑप्थाल्मिक और एक्सरे, इन सबों को आप लोग वीडियो को रोक करके देख सकते हैं। आ, चलते हैं इसके बाद नेक्स्ट कॉलेज की ओर।
अब जो आपके सामने जो कॉलेजेज है वो है वी आई एम एस, जो कि पावापुरी में है। इसका फुल नेम है Vardhman institute of medical science, जो कि पावापुरी में है। एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है। यहाँ पे आप लैब टेक्नीशियन, ओटी, ऑप्थाल्मिक और एक्सरे, इन सारे कोर्सेज को आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। यूआर में यहाँ पे बारह सौ अंठावन है और एससी का जो कटअप गया था चार अड़तालीस सौ बयालीस, एस टी का छत्तीस सौ बारह। इस तरह से आप लोग अपने अपने कैटेगरी का क्लोजिंग रैंक चेक कर सकते हैं। नीचे उसके है ओटी का, ओटी वाले भी जो लेना चाहते हैं इसको जो है कि चेकआउट कर सकते हैं। उसके नीचे है आपका ऑप्थाल्मिक और जस्ट नीचे है आपका एक्सरे टेक्नीशियन। तो इसी के साथ आज का जो जितने भी कॉलेजेज जो प्रीवियस ईयर्स में यहाँ पे काउंसलिंग कंडक्ट कर कराए गए थे और ये जो डाटा है फर्स्ट काउंसलिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पे है। तो जो भी आ, वीडियो को डिमांड कर रहे थे काफ़ी जो है कि यहाँ पे फाइनल जो है कि कटअप को ऊपर जो है कि कमेंट कर रहे थे कि क्या कटअप जाने वाला है। तो यहाँ पे जो आपको कटअप है फर्स्ट राउंड का कटअप है। तो वीडियो बनाने में काफ़ी जो है कि मेहनत लगी है, तो वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, क्योंकि काफ़ी मेहनत करने के बाद जो है कि इस वीडियो को मैंने तैयार किया हूँ। काफ़ी जो है कि डाटा इकट्ठा करने होते हैं एक वीडियो को तैयार करने के लिए। तो जो भी आप लोगों से जितना भी शेयर हो सके शेयर करें। काफ़ी मेहनत करनी पड़ी इस वीडियो को बनाने में। Thank you. आपका दिन शुभ हो, आपका मैक्सिमम पॉसिबिलिटी हो कि आपके अच्छे ब्रांचेज, कोर्सेज और अच्छे आपको इंस्टीट्यूट मिले। इसी के साथ शुभकामनाएं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।